हेलो मित्रों, आज हम अपने Pharma Path चैनल पर बात करने वाले हैं Bandy Plus Tablet के बारे में, जिसमें प्रेजेंट होता है आइवरमेक्टिन एंड एल्बेंडाजोल टैबलेट। इन दोनों के बारे में बात करेंगे कि इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है, इसका बेनिफिट क्या है, साथ ही साथ बात करेंगे हम इसका मार्केट में इसका Price क्या है और इसका क्या साइड इफ़ेक्ट होता है हमारी बॉडी पे। तो इन सब टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि Bandy Plus Tablet जो है ये इसमें जो है दो कंबाइन साल्ट मिले होते हैं, जो एक होता है आइवरमेक्टिन और एल्बेंडाजोल। तो चलिए, जैसे कि आप पेपर देख पा रहे हैं, टैबलेट फॉर्म में और सिरप फॉर्म में भी आता है बच्चों के लिए, पीडिया वगैरह के लिए, जो छोटे बच्चे होते हैं उन लोगों के लिए जो है ये सिरप फॉर्म में सस्पेंशन के रूप में भी आता है। इसको मैन्युफैक्चरिंग करती है मैनकाइंड फार्मा, जो है इसका मैन्युफैक्चरिंग करती है। तो चलिए देख लेते हैं कि Bandy Plus Tablet का यूज़ कहाँ पे किया जाता है। इसको ट्रीट करने के लिए पैरासाइ पैरासाइटिक वार्म इन्फेक्शन, जैसे कि जो हमारे पेटों के अंदर जब होता है स्टमक में पैरासाइट का ग्रोथ हो जाता है या इन्फेक्शन हो जाता है हमारे, जैसे कि हम बाहर का कुछ खाते हैं तो उस केस में क्या होता है कि कुछ ऐसे वार्म वगैरह होते हैं जो कि हमारे पेट के अंदर ग्रो करते हैं। जैसे कि आगे हम बात करेंगे उन सबके ट्रीट के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि इसमें कुछ वार्म का नाम मैं बता रहा हूँ जो कि हमारे पेट में ग्रो कर सकते हैं। वहाँ पे एच सी एल जो होता है वो प्रेजेंट होने के बाद भी, सलाइवा प्रेजेंट होने के बाद भी वो, वो डेड नहीं होते हैं, जिसको डेड करने के लिए हमें आइवरमेक्टिन और एल्बेंडाजोल टैबलेट लेना पड़ता है, या प्लेन हमें एल्बेंडाजोल ही लेना पड़ता है, बट हमें इन सबको किल करने के लिए लेना पड़ता है। जैसे कि राउंड वार्म जो गोल गोल कृमि आता है या गोल कीड़ा रहता है एक केंचुए के टाइप का, उस प्रकार का होता है। हुक वार्म होता है, वो भी उसमें एक एक साइड पे उसके छेद रहता है, वो भी केंचुए के माफिक ही रहता है। थ्रेड वार्म रहता है, बीप वार्म रहता है, पिन वार्म रहता है और फ्लूक्स एंड अदर पैरासाइट्स जो होते हैं ये होते हैं जो कि हमारे पेट के अंदर जा कर के इन्फेक्शन कॉज करते हैं। उन सब के ट्रीट के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। पहले ज़माने में आपने देखा होगा फ्रेंड, या आपने दादा दादी के माध्यम से या मम्मी पापा के माध्यम से आपने सुना होगा कि पेटों में कीड़ा वगैरह होता है, खास करके बरसात के समय में एक गोली इसका लेना चाहिए। ये जो है वीडियो केवल नॉलेज पर्पस वीडियो है, इसको लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। तो इसमें जो है दो साल्ट जैसे कि हमने बताया आइवरमेक्टिन और एल्बेंडाजोल प्रेजेंट होता है। तो आइवरमेक्टिन की जो है मात्रा इसमें सिक्स एम जी होती है और वहीं एल्बेंडाजोल की बात कर लिया जाए तो उसमें चार सौ एम जी का एल्बेंडाजोल टैबलेट जो है एम जी कंटेन होती है दोनों। ये बैंडी प्लस के नाम से इसका ब्रांड नेम है मैनकाइंड फार्मा का, इसके नाम से आपको मिल जाएगा। तो आगे चलिए देख लेते हैं इसका जो है मार्केट में Price बात कर लिया जाए तो मार्केट में इसका Price जो है एक टेबलेट की Price के बारे में बात कर लिया तो सत्ताईस रुपये के लगभग में आपको किसी भी मेडिकल या डिस्पेंसरी शॉप से आप इसको परचेस कर सकते हैं। जो इसका एक टेबलेट होता है वही एक स्ट्रिप होता है, उस उसी को आप परचेस करेंगे या आप सिरप के सस्पेंशन के फॉर्म में आता है बच्चों के लिए, या सस्पेंशन के फॉर्म में ले सकते हैं अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके और उसके अकॉर्डिंग आप इसको बच्चे को दे सकते हैं। जो इसमें ऊपर हमने बताया कि इसमें जो है आइवरमेक्टिन की मात्रा और एल्बेंडाजोल जो होता है कंटेंट होते हैं और इसे चुवेबल टेबलेट होता है जो इसको हम में चुभला करके भी खाया जा सकता है और इंटेक अगर चुभला के खाते हैं तो ये बहुत ही बेहतरीन रूप से काम करता है। और साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लिया जाए तो साइड इफ़ेक्ट जो इसका है, इसका कॉमन साइड इफ़ेक्ट रहता है जैसे स्टमक पेन, पेट में दर्द हो जाना, नोजिया, वोमिटिंग, हेडेक, सिर में दर्द हो जाना, digestion decrease of white blood cells, क्योंकि इसको लॉन्ग टाइम तक हमें लेना नहीं रहता है, इस वजह से इसमें कुछ खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। बट एक आध लोगों में ऐसा केस देखने को मिलता है जैसे वाइट ब्लड की कमी आ जाती है, विज़न, जैसे विज़न का प्रॉब्लम आ जाता है, आंखों से थोड़ा सा धुंधलापन वगैरह, confusion, weakness, difficulty and walking, चलने में दिक्कत वगैरह आना, इन सब के जैसी प्रॉब्लम आपको कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलती है। जबकि ये छः महीने में एक बार लिया जाता है, है जो कि आपको बरसात के समय इसको ज़्यादा खास करके लिया जाता है, क्योंकि बरसात में ज़्यादातर जो है पेस्टिसाइड जो वार्म कीड़े वगैरह होते हैं ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। इस वजह से हमारे बॉडी में हम जो कुछ खाते हैं, जैसे पत्ते, हरी पत्तेदार सब्जियां वगैरह खाते हैं, उस केस में भी ये हमारे भोजन के थ्रू अंदर चले जाते हैं, जिससे जा कर के पेट में इन्फेक्शन कॉज करते हैं या किसी प्रकार की बीमारी कॉज करते हैं। तो उन सब के ट्रीट के लिए हम इसका बैंडी प्लस जो है टैबलेट का यूज़ करते हैं, जिसमें एल्बेंडाजोल, आइवरमेक्टिन रहता है। तो ये वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे सपोर्ट कीजिए, ताकि हम इसी प्रकार से अपने Pharma Path चैनल के माध्यम से आप तक यूं ही वीडियो लाते रहें। तो thank you friend.